Lord Krishna Naman, Lord Krishna Naman to all of you, my all sweet dear student. Welcome in my online classes. प्यारे विद्यार्थियों, आज हम बात करेंगे nutrition in animals and humans के बारे में, यानी कि जंतुओं में और मनुष्य में पोषण कैसे प्राप्त करते हैं, न्यूट्रिएंट्स कैसे गेट करते हैं, है ना। तो कुछ यहाँ पे टर्म हैं जो आपको याद रखने हैं, जिन्हें आपको अपनी नोटबुक पर भी लिखना है। पहला है assimilation, process in which the absorb food is used for producing energy and for growth. भोजन को एब्जॉर्ब करना और उससे एनर्जी प्राप्त करना अपने ग्रोथ के लिए एसिमिलेशन कहलाता है। Plaque, sticky layer containing food particle, saliva and bacteria. तो यहाँ पर जो स्टिकी लेयर है जिसमें फूड पार्टिकल होंगे, सलाइवा होगा और बैक्टीरिया होंगे, इन्हें हम प्लेक्यू कहेंगे। Alimentary canal, the digestive systems from oesophagus to anus faeces unabsorbed portion of the food that is thrown out of the body. तो इसे हम फेसिस कहते हैं, साइंस की भाषा में इसे स्टूल भी कहते हैं, है ना, लैटिन करना। नेक्स्ट है taste buds. Taste sensitive locations on the surface of tongue. हमारी जीभ पर कुछ सरफेसेस होते हैं जहाँ पर अलग-अलग टेस्ट बड पाए जाते हैं। Villi, finger like projection on the inner wall of the small intestine. तो छोटी आंत में अंगुली जैसी संरचनाएं जो होती हैं उन्हें हम बिलाई कहते हैं। Curd, partitions digestion food store in a part of stomach is called rumen. ये पशुओं में पाया जाता है भाग जहाँ पर पार्शियली डाइजेस्टिव भोजन रखा जाता है इनके पेट में, इसे वापस एक बार जुगाली के लिए दांतों के पास लाया जाता है। और ruminants, plants grass eating animal that digest their food in two steps, यानी कि ऐसे एनिमल जो प्लांट और ग्रास खाते हैं और जो दो स्टेप में अपना भोजन का पाचन करते हैं। Contractile vacuole, the point from where the undigested food is throw out of the body by amoeba. तो इसे क्या कहेंगे हम? कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल कहेंगे। ओके स्टूडेंट, Dear student, in this chapter we will able to learn mode of uh, uh, procuring uh, foods, process of nutrient nutritions, teeth in humans beings, care of the teeth, the human digestive system, process of nutrition in animal, digestion in grass eating animals, feeding and digestion in amoeba. तो ये सब हम समझ जाएंगे इस चैप्टर में, ठीक है। Now we discuss about mode of procuring food. Different organism use different method to procure food. अलग अलग जीवों में अलग अलग से फूड को प्रोक्योर किया जाता है, फूड को लिया जाता है। Each animal has some special structures on its body to procuring food. हर एक एनिमल में अपने स्पेशल स्ट्रक्चर होते हैं, स्पेशल आकृति होते हैं फूड को प्रोक्योर करने के। जैसे कि animal such as cow, horse pick up food directly into their mouth. Cow और हॉर्स जो होते हैं ये फूड को डायरेक्टली पिकअप कर लेते हैं। Human being use their hand to put food into their mouth. Humans beings जो होते हैं, मनुष्य जो होते हैं, वो हाथों में भोजन को लेके और सीधा uh, अपने माउथ तक ले जाते हैं। Amoeba use its false feet called pseudopodia to engulf the food particle. Amoeba यानी कि अमीबा प्रोटियस जो कि प्रोटोजोआ होता है और इसका, इसके पास फाल्स फीट, फाल्स फीट होते हैं जिसके, जिन्हें हम सीडोपोडिया भी कहते हैं, सीडोपोडिया। और ये सीडोपोडिया जो होते हैं ये भोजन को निगल जाते हैं, इनगल्फ कर जाते हैं द फूड पार्टिकल को। A paramecium has brush-like body structure called cilia. It sweeps food particle from water with the help of these structure. Paramecium जो कि एक ऑलरेडी प्रोटोजोआ है, इसकी बॉडी में ब्रुश जैसे स्ट्रक्चर यानी आकृति पाई जाती है जिसे हम सीलिया कहते हैं। इट स्विप्स, यह खींच लेता है भोजन पार्टिकल्स को पानी से, स्विप कर लेता है with the help of their structure, these structure. उसके पास जो स्ट्रक्चर है उसके द्वारा ये क्या कर लेता है, स्विप कर लेता है। फ्रॉग जिसे हम फेरेटिमा पोस्थमा कहते हैं, frog use its tongues to catch its prey. अपनी जीभ के द्वारा ये प्रे यानी कि शिकार को पकड़ लेता है, है ना। यहाँ पे कुछ आपको डायग्राम भी दिखाए गए हैं, जैसे कि we use our hand to put food into our mouth. देखो अपने हाथों से ही तो आप भोजन करते हैं। काउ जो है अपने मुंह से ही direct, a cow directly eat the grass. यहाँ पे देखिए आप फ्रॉग का दिखाया गया है, ये फ्रॉग है। तो the sticky tongues of frog help to catch the Butterfly use its feeding tube to suck the nectar. Butterfly के पास एक फीडिंग ट्यूब होती है जो कहीं ना कहीं नेक्टर को सक करने में हेल्प करती है। और ये जो नेक्टर होता है ये आपके फ्लावर के स्टिग्मा पर देख मिल, आपको मिलेगा। यानी कि फ्लावर होता है, फ्लावर में जो फीमेल पार्ट्स होते हैं वहाँ पे जो स्टिग्मा होता है तो वहाँ पर नेक्टर होता है। नेक्टर जो है वाटर प्लस शुगर की फॉर्म में रहता है। Hydra, hydra use its tentacles with sting cells to kill the prey and put it into its body cavity. तो हाइड्रा जो है, हाइड्रा के पास टेंटिकल्स होते हैं। टेंटिकल्स की हेल्प से ये सबसे पहले प्रे को मार देता है और प्रे यानी कि अपने शिकार को मारने के बाद ये सीधा बॉडी कैविटी यानी मुंह पर रख लेता है और ये इसको भी एक तरह से इनगल्फ कर जाता है, निगल जाता है। Spider webs web around it to catch its prey. Spider जो वेब्स होते हैं, वेब्स अपने चारों तरफ से स्पाइडर क्या करता है, इस, इसको पकड़ लेता है अपनी प्रे को। और स्पाइडर का तो जाला आपको पता ही है कितना भयंकर होता है, उसमें तो एक बार मक्खी या कोई मच्छर फंस जाता है तो निकल ही नहीं पाता है ना। The web of the spider trap its prey, है ना। यहाँ पे देखो मकड़ी का जाला दिखाया गया है, तो इसने अपना एक मकड़ी का जाला बुना हुआ है। अ, अब हमारे पास एक एक्टिविटी है और मेरे सभी स्टूडेंट इस एक्टिविटी को करेंगे। To find out the record the type of food and mode of feedings, uh, for the following animals, जैसे जिसमें आपको बताना है house fly, butterfly, mosquito, ant, lice, snails, eagle, snake, hummingbird. तो फूड क्या है इनका, मोड ऑफ टेकिंग तरीका क्या है, आप इन सब का जल्दी से जल्दी बताइए, ये आपके लिए एक्टिविटी है। प्यारे विद्यार्थियों, now we discuss about process of nutrition, यानी कि पोषण के प्रोसेस क्या हैं, किस तरह से आप पोषण लेंगे, क्या-क्या, अ, यहाँ पे तरीका है। प्यारे विद्यार्थियों, various aspect of obtaining food, mode of intake of food and its utilisation in the body for growth and development is known as nutrition. यानी कि वेरियस एस्पेक्ट जो हैं, जैसे कि इंजेशन है, डाइजेशन है, एब्सॉर्प्शन है, एसिमिलेशन है, एजेस, तो ये सारे के सारे जो प्रोसेस हैं इनका, अ, और फूड को ऑब्टेन करने का, यानी कि mode of intake of food का जो तरीका है, अ, एंड फूड को यूटिलाइजेशन कर, करके बॉडी की ग्रोथ के लिए, बॉडी की डेवलपमेंट के लिए, ये सब हम न्यूट्रिशन, अ, इस सबको हम क्या कहते हैं, न्यूट्रिशन कहते हैं, है ना। The various step involving in the process of nutrition. तो इजेशन में, इजेशन सबसे पहला, अ, पॉइंट क्या है, इजेशन।
The act of getting and eating food collectively are called egestion. In uh, human beings egestions take place through the mouth, है ना। तो भोजन को प्राप्त करने के लिए भोजन को कलेक्ट करना और एब्जॉर्ब करना, ये इजेशन कहलाता है। इजेशन का प्रोसेस आप पहले ही आ, समझ चुके थे, जैसे कि human being swallow food after chewing, herbivores quickly uh, swallow the grass and leaves, amoeba uh, unicellular organism captures food with the help of pseudopodia. Paramecium has small thread-like structures called cilia all over its body surface that help to capture the food. Insect like butterfly have a long uh, tube-like structure called proboscis, using which they suck the nectar of flower. The frog captures its prey with help of long sticky tongue. Uh, aquatic uh, organism like hydra has tentacles to catch its prey. आप बहुत सारे मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप बहुत सारे इजेशन के प्रोसेस पहले ही पढ़ चुके हैं, इससे पहले वाले पहले वाले टॉपिक पे आपने पढ़ा है, है ना। तो इजेशन का मतलब है एक तरह से इजेस्ट करना, भोजन को अपने अंदर निगलना, खाना, ये सब तरीका होता है अलग अलग जीवों में। प्यारे विद्यार्थी, अब हम बात करेंगे, अब जब इजेशन हो, हो गया तो अब डाइजेशन भी स्टार्ट हो जाएगा। और डाइजेशन को आपको पता है, डाइजेशन मीन्स होता है पाचन, और हमारे माउथ में ही पाचन हो जाता है आपका स्टार्च का। आपने देखा है कि चावल हमारे मुंह में ही पच जाता है, बिल्कुल आपका जो राइस होता है वो हमारे मुंह में ही पच जाता है, है ना। The breakdown of food into simpler and soluble molecules inside the body is called digestion. The process of digestion beginning in the mouth, ये कहाँ पे स्टार्ट हो जाता है? माउथ में ही हो जाता है। And gets complete in small intestine, और छोटी आंत में इसका कंप्लीट पाचन हो जाता है। यहाँ पे देखो आपको एक डायग्राम दिखाया गया है जिसमें एक कोई भी कॉम्प्लेक्स फूड मटेरियल आपको दिखाया गया है, है ना स्टूडेंट। और कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल जो है स्टेप फर्स्ट में अलग-अलग छोटे-छोटे सिंपलर मॉलिक्यूल में टूटेगा, फिर और सिंपलर में टूटेगा, और लास्ट में देखो बिल्कुल सिंपल मॉलिक्यूल्स में टूट जाएगा। तो ये एक प्रोसेस है डाइजेशन का, है ना। तो the breakdown of food into simpler and soluble molecules, यानी कि कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल से सिंपल और सॉल्युबल मॉलिक्यूल्स में बदल जाना इनसाइड बॉडी डाइजेशन कहलाता है। इनसाइड बॉडी क्या कहलाता है? डाइजेशन कहलाता है। The process of digestion beginning in the mouth of get complete in small intestine. तो ये जो डाइजेशन है ये कहीं ना कहीं हमारी छोटी आंत में पूरी तरह से कंप्लीट हो जाता है। एब्सॉर्प्शंस, मतलब अब डाइजेशन तो हो गया, पाचन तो हो गया, अब कहीं ना कहीं एब्सॉर्प्शन भी होना बाकी है। एब्सॉर्प्शन, एब्सॉर्प्शन में डियर स्टूडेंट, हम एब्सॉर्प्शन की बात कर रहे थे, तो after digestion the simpler substance are then absorb by the blood, यानी कि डाइजेशन के बाद जो सिंपल सब्सटेंस हैं उनको ब्लड में एब्जॉर्ब कर लेना एब्सॉर्प्शन कहलाता है। This process is called absorption. The absorb nutrient are then transport to the different part of the body, है ना। The process by which soluble molecule present in the digestion food passes into the body fluid like blood is called absorption. यानी आपने जो भोजन को डाइजेस्ट किया है, डाइजेस्ट में जो भोजन सॉल्यूबल होने लायक है, जो घुलनशील भोजन है, उसे ब्लड में एब्जॉर्ब कर लेना, है ना। Humans beings absorption take place in small intestine. Human beings में जो एब्सॉर्प्शन होता है वो छोटी आंत में होता है। बड़ी आंत जो होती है केवल वाटर का एब्जॉर्प्शन करती है, वहाँ पर किसी तरह का पाचन देखने को नहीं मिलेगा। आप बड़ी आंत केवल और केवल पानी को सोखती है फीसिस को टाइट करने के लिए। Assimilation, the process in which the absorption food is used for producing energy and growth is called assimilation. इसमें क्या होता है, the process of utilizing absorb absorbed nutrients for energy, growth and development by body is called assimilation. यानी कि ऐसा प्रोसेस जिसमें न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कर लिया जाए एनर्जी के लिए, ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए, तो इस सबको हम क्या कहेंगे, एसिमिलेशन कहेंगे। क्या कहेंगे, एसिमिलेशन। और सबसे लास्ट प्रोसेस है इजेशन। तो during the process of digestion some part of the food may not get digest, और जब ये डाइजेस्ट नहीं होगा तो आप क्या करेंगे, this undigested food is expelled from the body, इसे आप बॉडी से एक्सपील्ड कर देंगे, है ना। The body along with some water in the form of faeces through the process of egestion. आप सुबह निवृत्त होने जाते हैं, लेटरिन वगैरह करने जाते हैं, तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, इजेशन कहते हैं। क्या कहते हैं, इजेशन कहते हैं। The process by which the undigested food material are throw out the body is called egestion. जंतुओं में भी ये देखने को मिलता है, मतलब जितने भी जीव हैं सब में इजेशन पाया जाता है। प्यारे विद्यार्थियों, अभी मेडिकल इमरजेंसी का दौर चल रहा है और इसमें भारत सरकार के पास जो मेडिकल प्रोफेशनल्स हैं उनकी कमी पड़ी हुई महसूस हो रही है। पहली बार नर्सिंग और एमबीबीएस स्टाफ जो कि एजुकेशन कंप्लीट नहीं कर पाए हैं, जो या तो first, second, third, fourth, fifth semester में ही हैं, उनको कोरोना के इलाज के लिए आदेश दिया गया है। आने वाला समय मेडिकल का समय है। चूँकि मेरे सभी स्टूडेंट जो हैं ज़्यादातर आप में से आगे चल के साइंटिस्ट और डॉक्टर बनना चाहते हैं तो आप देश के लिए समर्पित हैं। तो साइंस को इतनी गहराई से समझिएगा कि आगे चल के जब हमारे देश का भार आपके कंधों पर आए तो आप बखूबी इसे हैंडल कर पाएँ। आपने देखा होगा कि जो डॉक्टर्स होते हैं वो कहीं ना कहीं हमारे समाज के एक बहुत बड़े क्षेत्र को हैंडल करते हैं। कहीं ना कहीं उन्हें गॉड बोला जाता है, उन्हें भगवान बोला जाता है। तो प्लीज़ आप मेहनत करिए और कल के भगवान बनने की कोशिश करिए। Thank you.